पुराने जमाने की बात है, दूर किसी जंगल में एक कालू कौवा और उसकी पत्नी गोरी कौवी रहते थे। कालू कौवा एक किसान था, वो सारा दिन खेतों में काम करता। उसकी पत्नी गोरी कौवी बहुत बेवकूफ और सीधी साधी थी। वो हर समय कोई ना कोई काम उल्टा ही करती थी। एक दिन किसान कालू कौवा अपनी पत्नी गोरी कौवी से कहता है,
आज मुझे खेतों में काम ज्यादा है, मैं थक जाऊंगा। तुम ऐसा करना, जो मछली मैं कल बाजार से खरीद कर लाया था उसे पका कर रखना। आज मैं शाम के भोजन में मछली खाऊंगा।
आप काम पर जाएं, मैं शाम को आपके लिए स्वादिष्ट मछली बनाकर रखूंगी। फिर कालू कौवा अपने खेतों में काम करने चला जाता है और उसकी पत्नी गोरी कौवी मछली बनाने लगती है। वो मछली बना रही थी कि उसके दिल में ख्याल आता है, अगर पति जी को मैं मछली के साथ ठंडा ठंडा कोला भी दूं तो वो बहुत खुश होंगे। लेकिन उसके पास कोला लेने के लिए पैसे नहीं थे। पास में पड़ी आटे की बोरी पर उसका ध्यान जाता है और वो आटे की बोरी उठाकर दुकान पर चली जाती है। ये लो दुकान वाले पक्षी, आटे की बोरी, मेरे पास पैसे नहीं हैं और बदले में मुझे एक ठंडा ठंडा कोला दे दे। आटे की पूरी बोरी के बदले में कोले का सुनकर दुकान वाला पक्षी भी लालच में आ जाता है।
पैसों की क्या जरूरत गोरी बहन, किसी और को तो आटे के बदले में मैं कोला नहीं देता, मगर आपको मैं ना भी तो नहीं कर सकता।
फिर दुकान वाला पक्षी गोरी कौवी को आटे की बोरी के बदले में एक कोला दे देता है, जिसे लेकर जब गोरी कौवी वापस घर लौट रही थी तो उसके दिल में ख्याल आता है, हाय मैं मर गई, मैंने मछली जलती हुई आग पर रखी थी, कहीं मेरी मछली जल ही ना गई हो। ऐसा सोचते हुए गोरी कौवी तेजी से अपने घर की तरफ भागती है। जब वो घर पहुंचती है तो मछली के जलने की बू पूरे घर में फैल चुकी थी। घबराहट में कोले की बोतल भी उसके पंख से छूटकर गिर जाती है और टूट जाती है। सारा कोला बह जाता है। वो रोने लग जाती है। <laughs> मैं जो भी करती हूँ गलत ही होता है। अब मैं अपने पति को खाने में क्या दूंगी? मछली भी जल गई और कोला भी टूट गया।
शाम भी हो जाती है।
बहुत थक गया हूँ, आज तो काम ने थका दिया। चलो घर जाकर स्वादिष्ट मछली खाता हूँ।
मछली का ख्याल करते ही कालू कौवे के मुंह में पानी आने लगता है और वो अपने घर वापस लौटता है। वो जैसे ही घर आता है तो फर्श गीला था और घर से किसी चीज के जलने की बू आ रही थी।
गोरी, गोरी कहाँ हो? ये क्या चल रहा है?
पति जी, मुझे माफ करना, मैं आपको स्वादिष्ट मछली ना खिला सकी। मैं आपके लिए ठंडा ठंडा कोला लेने गई थी कि पीछे से मछली जल गई। <laughs> ये सुनकर कालू किसान बहुत गुस्से में आ जाता है।
मुझे पहले ही पता था कि तुम कुछ गलत ही करोगी। लाओ अब वो ठंडा कोला ही दे दो।
वो तो मेरे पंख से गिरकर टूट गया। ये सारा फर्श कोले से ही तो गीला हुआ है।
कोई काम सीधा भी है तुम्हारा, सब गलत करती हो। अच्छा अब चुप कर जाओ, तुम मुझे सूखी रोटी ही दे दो, कम से कम पेट तो भरेगा।
मगर घर में जो आटे की बोरी पड़ी थी वो देकर ही तो मैं आपके लिए कोला लाई थी, जो टूट गया।
ओ तेरी, तुमने एक कोले के बदले में पूरी आटे की बोरी ही दे दी।
अगर सब ठीक से हो जाता तो तुम बहुत खुश होते, अब गलत है तो तुम मुझसे लड़ाई कर रहे हो। कुछ दिन ऐसे ही गुजर जाते हैं। फिर एक दिन कालू किसान अपने खेतों में काम कर रहा था कि उसे एक पुराने पेड़ के नीचे से सोने के सिक्कों से भरी एक थैली मिलती है, जिसे देख कालू कौवा बहुत खुश होता है। कालू कौवा वो सोने के सिक्कों से भरी हुई थैली घर ले आता है। अब समस्या ये थी कि कालू कौवा डर रहा था क्योंकि उसकी पत्नी एक नंबर की बेवकूफ थी। उसे डर था कि कहीं उसकी पत्नी ये सिक्के किसी को दे ना दे। पति जी, पति जी, ये पीले रंग की क्या चीज है?
मैं इसे सच नहीं बताऊंगा।
ऐसा सोचते हुए कालू कौवा कहता है,
कुछ नहीं, ये केवल पीले रंग के बटन हैं, इन्हें संदूक में रख दो और मैं किसी दिन ये पीले बटन शहर में देकर बर्तन ले आऊंगा।
फिर कालू कौवा भोजन खाता है और सो जाता है।
कुछ दिन ऐसे ही गुजर जाते हैं। कबूतर और कबूतरी मट्टी के बर्तन बेचते थे। वो बर्तन बेचते बेचते गोरी कौवी के घर के पास आते हैं।
बर्तन लो बर्तन, मट्टी के बर्तन।
पति जी के पास तो शहर जाने का समय ही नहीं है। मैं ऐसा करती हूँ, ये पीले बटन देकर इन कबूतरों से ही मट्टी के बर्तन ले लेती हूँ। ऐसा सोचते हुए गोरी कौवी वो सोने के सिक्कों वाली थैली उठाकर ले जाती है। कबूतर भैया, क्या आप मुझे इन पीले बटनों के बदले में कुछ बर्तन दे देंगे? पति जी, ये तो सोने के सिक्के हैं। क्या ये कौवी पागल है जो इन्हें पीले बटन बोल रही है?
क्यों नहीं, लाओ आप ये पीले बटन मुझे दो और ये सारे ही बर्तन तुम रख लो।
फिर कबूतर अपने मट्टी के बर्तन गोरी को देते हैं और सोने के सिक्कों वाली थैली लेकर वहां से चले जाते हैं। शाम को जब गोरी कौवी का पति कालू कौवा घर वापस आता है तो घर में हर तरफ मट्टी के बर्तन ही बर्तन देखकर हैरान हो जाता है। मुझे पता है पति जी, आप इतने हैरान क्यों हैं? मेरे मट्टी के बर्तन देखकर हैरान हैं ना आप?
हाँ, मगर ये इतने ढेर सारे मट्टी के बर्तन आए कहाँ से?
जो पीले बटन आपने मुझे दिए थे, मैंने वो बटन देकर मट्टी के बर्तन ले लिए। ये सुनकर कालू कौवा तो सर पकड़कर बैठ जाता है।
गोरी, वो तो सोने के सिक्के थे। मैंने तुम्हें इसलिए नहीं बताया था कि कहीं तुम कोई गड़बड़ ना कर दो, और तुमने वही किया जिसका मुझे डर था। चलो अब ढूंढें उन लुटेरों को।
फिर वो दोनों पति पत्नी कबूतरों को ढूंढने निकल जाते हैं। रात हो जाती है और वो थक हार कर एक पेड़ पर बैठ जाते हैं।
मेरा क्या कसूर है पति जी? अगर आपने मुझे बताया होता कि वो पीले बटन नहीं बल्कि सोने के सिक्के हैं तो मैं कभी ऐसा ना करती।
अपनी सोने के सिक्कों वाली थैली लिए कबूतर भी आकर उसी पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं। रात के अंधेरे में जब गोरी को सफेद सफेद कबूतर दिखते हैं तो वो डर जाती है।
बचाओ बचाओ, भूत, पेड़ के नीचे भूत हैं। कबूतर जैसे ही भूत भूत की आवाज़ सुनते हैं तो वो भी डरकर वहाँ से भाग जाते हैं और सोने के सिक्कों वाली थैली वहीं छोड़ जाते हैं, जिसे कालू कौवा उठा लेता है। बच गए, भूत भाग गए।
आज पहली बार तुम्हारी बेवकूफ़ी मेरे काम आई है।
फिर गोरी और कालू वो सोने के सिक्कों वाली थैली लिए वापस घर चले जाते हैं। कव्वी नदी पर बैठी अपना बनाव श्रृंगार कर रही थी कि वहाँ एक कौवा आ जाता है, जिसका नाम कालू कौवा था।
काली हसीना, क्या मैं आपका नाम जान सकता हूँ?
ओए कौवे, मेरा नाम गोरी है, काली नहीं। मैं दिखने में काली नजर आती हूँ, मैं काली हूँ नहीं। मैं अपनी जाति की कवियों में सबसे सुंदर कवि हूँ।
वो तो गोरी जी, आप दिखने में ही सबसे अलग लग रही हो। मैं भी बहुत अमीर कौवा हूँ और कंवारा हूँ अभी तक। राज करेगी जो कौवी मुझसे शादी करेगी।
अमीर हो, क्या काम करते हो?
मेरा अंगूरों का बाग है, पूरे पांच नौकर काम करते हैं मेरे बाग में।
अंगूरों का बाग? अंगूर तो मुझे बहुत पसंद हैं।
तो फिर कर लो शादी मुझसे, सारी जिंदगी ऐश करोगी ऐश।
परंतु कालू जी, मुझे तो किसी ऐसे कौवे से शादी करना है जिसकी माँ मरी हुई हो। वो ऐसा है ना कि सास के साथ गुजारा नहीं होगा मेरा।
माँ जी तो पुराने घर में रहती हैं, मैं तो अकेला ही रहता हूँ। इसे कौन सा पता चलेगा कि मेरी माँ जी जिंदा हैं या मरी हुई।
क्या सोच में पड़ गए हो? अगर तुम्हारी माँ जिंदा है तो फिर मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती।
नहीं नहीं, मेरी तो माँ तभी मर गई थी जब मैं बहुत छोटा सा था। मैं अकेला ही रहता हूँ, अपना घर है मेरा, वो भी पक्का लकड़ियों से बना हुआ।
सच? अगर तुम्हारी माँ मरी हुई है तो फिर मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। दूसरे रोज कालू कौवा अपने कुछ दोस्तों के साथ गोरी कौवी के घर जाता है और उससे शादी कर लेता है। वो उसे अपने घर में ले आता है। कालू जी, अंगूरों का बाग है हमारा, क्या घर में कुछ अंगूर नहीं पड़े? मेरा अंगूर खाने को बहुत मन कर रहा है।
पत्नी जी, इस मौसम में अंगूर कहाँ होते हैं? अभी तो अंगूरों की बेलों पर फूल लगे हुए हैं, कुछ दिन बाद अंगूर लगेंगे।
कालू अपनी नई नवेली पत्नी से ऐसे झूठ बोलता है। कुछ दिन ऐसे ही गुजर जाते हैं। कौवा कौन सा कोई काम करता था, वो तो सब झूठ बोलकर गोरी को बिहा लाया था।
कालू, आज आखिरी बार मैं तुम्हें भोजन दे रही हूँ, वो भी तुम्हारी पत्नी की वजह से। आज के बाद अपना भोजन खुद ढूंढ कर लाना। मैं तो खुद अपना भोजन बहुत मुश्किल से ढूंढ कर लाती हूँ।
चिड़िया बहन, अभी कुछ ही तो दिन हुए हैं मेरी शादी को, बस दो चार दिन मुझे भोजन और दे दो, फिर मैं खुद से ले आया करूँगा।
कबूतर भी वहाँ आ जाता है।
ओए कालू, तुम मुझसे भोजन मांग कर ले आए हो और अब चिड़िया से भोजन मांग रहे हो। कबूतर भैया, तुम्हारी भाभी के लिए भी तो कुछ लेकर जाना है, इसलिए मैं चिड़िया बहन के पास आया हूँ।
कालू, क्या तुम्हारी पत्नी भी भोजन ढूँढने नहीं जाती?
कहाँ चिड़िया बहन, वो तो सारा दिन भोजन खाकर सोई रहती है, वो तो मुझसे भी ज्यादा आलसी है। कितने दिन हो गए मेरे आवारा बेटे ने मेरा हाल तक नहीं पूछा कि माँ जिंदा है या मर गई। चलो आज मैं खुद ही जाकर देख आती हूँ अपने कालू को।
ऐसा सोचते हुए कालू कौवे की माँ कालू की तरफ जाती है। वो कालू के घर जाकर दस्तक देती है।
अभी अभी मैं सोई थी, ये किसने फिर से मेरी नींद खराब कर दी? पति जी उठो, देखो तो बाहर कौन है।
दस्तक फिर से होती है।
रुको भी, क्या दरवाजा तोड़ना है? माँ, माँ जी आप इस समय? क्या इस समय कौन सा आधी रात है? हटो, मुझे अंदर जाने दो, मैं बहुत थकी हुई हूँ। वो ऐसा है ना माँ जी। क्या ऐसा वैसा लगा रखी है, हटो। माँ जी वो सामने देखें क्या है।
कालू की माँ जैसे ही अपना ध्यान दूसरी तरफ करती है, कालू अपने घर का दरवाजा बंद करके अंदर चला जाता है।
कौन था कालू जी? यात्री है कोई और रात बिताना चाहता है हमारे घर में।
तो मना कर दिया है ना तुमने?
हाँ हाँ, मैंने मना कर दिया है, परंतु वो बहुत जिद्दी है, अभी बाहर ही खड़ा है।
खड़ा रहने दो, तुम खुद ही चला जाएगा।
कालू, ओए कालू, दरवाजा खोलो, क्या हो गया है तुम्हें? कालू, ओए कालू, दरवाजा खोलो, क्या हो गया है तुम्हें?
कालू की माँ आवाजें देती है, परंतु अंदर से कोई आवाज नहीं आती। फिर थक हार कर कालू की माँ पास में चिड़िया के घर चली जाती है।
माँ जी, उसने अपनी पत्नी से बोल रखा है कि उसकी माँ मरी हुई है, इसलिए वो दरवाज़ा नहीं खोल रहा।
उस कमबख्त कालू ने मुझे जीते जी ही मार दिया। एक बार दिख जाए मुझे, ऐसी पिटाई करूंगी कि याद रखेगा।
माँ जी, उसकी पत्नी ने शादी से पहले शर्त रखी थी कि वो ऐसे कौवे से शादी करेगी जिसकी माँ मरी हुई हो।
तो फिर अपनी शादी करने के लिए कालू ने मुझे ही मार दिया।
कालू की माँ वो रात चिड़िया के घर में ही गुजारती है। दूसरे रोज कालू नदी पर बैठा गीत गा रहा था कि वहाँ चिड़िया उसकी माँ को साथ लेकर आ जाती है। आते ही कालू की माँ दो चार झाड़ू कालू की लगाती है।
माँ जी छोड़ दें, माँ जी छोड़ दें।
तुम्हारे जैसी संतान से तो अच्छा है कि संतान ना ही हो।
माँ जी, आपसे कितनी बार कहा था मैंने कि मेरी शादी कर दें, आपने भी तो मेरी शादी नहीं की थी। अब अगर मैंने खुद से कर ही ली है तो मेरा घर बसने दें।
शर्म करो कालू, अपनी माँ से कैसी बातें कर रहे हो?
झूठ की शादी लंबे समय नहीं चलती। मैं तो चली जाती हूँ, परंतु अगर तुम्हारी पत्नी को पता चल गया कि मैं जिंदा हूँ तो वो तुम्हें उसी दिन छोड़कर चली जाएगी।
माँ जी प्लीज आप ना बताना, अगर आप बताओगी तो फिर ही पता चलेगा।
अब मुझे सच में ही ना मार देना। अपनी पत्नी को खुश करने के लिए मैं यहाँ से जा रही हूँ।
फिर कालू की माँ वापस अपने घर चली जाती है। एक दिन गोरी कौवी अंडा देती है। वो बहुत खुश थी।
उठो कालू, उठो, जल्दी उठो, देखो तो मैंने अंडा दिया है।
अंडा? मैं बाप बन गया, मैं अपने अंडे का बाप बन गया। अब कुछ ही दिनों में हमारे घर रौनक लग जाएगी।
अब जाओ और भोजन ले आओ, मुझे बहुत भूख लगी हुई है।
कौवा सोच में पड़ जाता है कि अब तो दूसरे पक्षी भी उसे भोजन नहीं देंगे, वो करे तो क्या करे।
तोते यार, बस एक बार, एक बार कुछ खाने को दे दो, मैं फिर कभी दोबारा नहीं आऊंगा।
पिछली बार भी तुम ऐसा ही कह रहे थे, चल भाग यहाँ से।
सारा दिन फिरने के बाद कौवा खाली पंखों के साथ ही घर लौट जाता है।
कालू, भोजन नहीं लाए हो?
क्या करूं गोरी, हमारे अंगूरों के बाग में तो अभी तक अंगूर लगे नहीं और मेरे पास जो कुछ था वो भी खत्म हो गया।
पति जी, अब मैं भी सोच रही हूँ, अगर मेरी भी सासू माँ होती तो मैं उसे अपने छोटे से बच्चे के पास छोड़कर बाहर जाया करती। मैं कैसे अकेली अपने बेटे का ध्यान रखूंगी।
ये सुनकर तो कालू खुश हो जाता है।
गोरी, मैंने एक बात तुमसे छुपाई थी, मेरी माँ मरी नहीं बल्कि जिंदा है।
क्या? ये तुम क्या कह रहे हो?
उस दिन यात्री नहीं बल्कि मेरी माँ ही थी। मैंने तुम्हारे डर से उसे घर में आने से मना कर दिया।
तुमने इतना बड़ा पाप किया, अब जाओ और जल्दी से सासू माँ को ले आओ।
फिर कालू कौवा अपनी माँ को अपने घर ले आता है।
माँ जी, मुझे माफ कर दें, मैंने सुन रखा था कि सासें बहुत लड़ती हैं। मैंने इसलिए कालू से ऐसा कहा था। मैंने ये तो नहीं कहा था कि अपनी जिंदा माँ को ही मार दो।
मुझे इसकी बातों का कोई गुस्सा नहीं है, ये तो शुरू से ही ऐसा है। इसका बाप भी इस जैसा ही था। और हाँ बेटी, इसका कोई अंगूरों का बाग नहीं है, ये एक नंबर का निकम्मा है।
ये सुनकर गोरी झाड़ू उठा लेती है और फिर कालू आगे आगे और गोरी पीछे पीछे। ये देख कालू की माँ की तो हंसी ही नहीं रुक रही थी।
अब हुआ ना हिसाब बराबर, कालू मेरे शरारती बेटे।